Hello friends, welcome back to another video of MS Excel tutorial part two. तो दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने देखा था होम मेनू, जो कि हमने शुरू करा था यहाँ से लेकर और आखिरी में फॉर्मेट तक हमने कंप्लीट कर लिया था। आज हम उसके आगे से शुरू करेंगे। तो देखते हैं क्या है Auto sum. अगर हमको ऑटोमेटिकली यहाँ पर इन सब का टोटलिंग चाहिए यहाँ पर, तो हम क्या यूज़ करेंगे, Auto sum फंक्शन यूज़ कर देंगे। देखिए ऑटोमेटिकली रेंज सेलेक्ट हो गई और नीचे आ गया is equal to sum bracket और पूरा रेंज सेलेक्ट होकर इसमें ब्रैकेट क्लोज हो गया। हमने इसको एंटर प्रेस किया तो देखिए इन सब का टोटल यहाँ पर लिख के आ गया। तो ये हो गया Auto sum ऑटोमेटिकली। यदि आपको और कोई फंक्शन यूज़ करना है तो यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करिए और यूज़ करिए एवरेज। एवरेज में क्लिक किया जाएगा इक्वल टू एवरेज और पूरी रेंज सेलेक्ट हो जाएगी और एंटर कर दीजिए। ये देखिए एवरेज लिख के आ गया इसका। ऐसे ही और फंक्शन यूज़ करने हैं आपको तो वो भी यूज़ कर सकते हैं as per your requirement. Count numbers कितने हैं इसमें एंट्री, वो चेक करना है तो एंटर मारिए। देखिए बता दिया इसने बारह एंट्री हैं, वन से लेकर यहाँ तक कितनी एंट्री हुई आपकी बारह। ये देखिए नीचे दिखा रहा है काउंट में। इसको करेंगे अनडू, फिर से गए इसमें। नेक्स्ट है मैक्सिमम जो नंबर है इसमें से निकाल के दिखाना है तो मैक्स करो और इक्वल टू मैक्स फंक्शन लिख के आ गया, एंटर कर दो। बस आपको करना कुछ नहीं है, मैक्सिमम जो अमाउंट है उसमें फोर्टी थाउजेंड है। ऐसे ही इसमें मिनिमम अगर चाहिए तो आप मिनिमम पे क्लिक कर दीजिए, इसमें सबसे मिनिमम जो है लिख के आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। और इनसे अलग हट के हमको और कोई फंक्शन यूज करना है तो आप जाइएगा मोर Functions में। तो ये मोस्ट रिसेंटली यूज्ड फंक्शन दिखा रहा है, इफ एवरेज वगैरह सब दिखा रहा है, Hyperlink वगैरह। तो ये क्या है मोस्ट रिसेंटली। अगर आपको सारे के सारे excel के Functions देखने हैं तो आप क्लिक करेंगे ऑल पे। तो देखिए ऑल पे क्लिक करते जाते कितने सारे Functions में शो करने शुरू कर दिए हैं। लेकिन आपको कैटेगरी वाइज जैसे इस्तेमाल करना है, जैसे डेट एंड टाइम से रिलेटेड है कुछ तो यूज़ करिए डेट एंड टाइम। उसके बाद जैसे हम यूज़ करना है डाटाबेस रिलेटेड है, डाटाबेस यूज़ करिए। जैसा आपको यूज़ करना है वैसा आप इसमें यूज़ कर सकते हैं Functions को। यदि दोस्तों आप चाहते हैं कि मैं डेडिकेटली Functions के ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊं या एक ट्यूटोरियल बनाऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा कि किस किस फंक्शन पे आप मुझसे चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं। या फिर अगर आप चाहते हैं कि मैं सभी Functions के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा, मैं सारे Functions में कवर कर दूंगा। देखिए, और यदि आपको यहाँ से फंक्शन नहीं यूज़ करना तो आप यहाँ पर भी फंक्शन यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर प्रेस करिए इक्वल टू, और अगर आपको फ़ंक्शन आता है तो आप खुद लिख सकते हैं, जैसे सम लिख दिया, ये ऑटोमेटिकली नीचे हेल्प आ जाएगी। क्लोज किया और इसको यहाँ से पकड़ के हमने यहाँ तक ड्रैग कर लिया और इसको क्लोज कर दिया, एंटर मार दिया। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं यदि आपको खुद को फ़ंक्शन आता है, या फिर यहाँ पर आप एफ एक्स पर क्लिक कर दीजिए, यहाँ से भी आप Functions यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर में। तो आपने देखा तीन तरीके से आप फ़ंक्शन यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से या फिर यहाँ से, या फिर अगर आपको आता है तो इक्वल टू लिख के आप Functions यूज़ कर सकते हैं। तो ये कम होता है Functions का ख़त्म। नेक्स्ट आता है इसमें फिल। फिल क्या चीज़ होती है? अब जैसे हमने इसमें लिख दिया krish toyz, हमने krish toyz लिख दिया इसमें, इसको हमने पकड़ के ऊपर ड्रैग कर दिया। अब इसको हमको फिल करना है ये ऊपर के ब्लैंक जो है इन सबसे, तो हमने चूज कर देना अप। तो देखिए जो जिसको हम सेलेक्ट करके ऊपर लेके गए थे उससे पूरा फिल हो गया। अब इसी जगह इसी तरह हमें इसको नीचे सेलेक्ट कर लिया और हमने चूज करा फिल डाउन, तो देखिए नीचे तक फिल हो गया, जहाँ तक हमने सिलेक्शन किया था वहाँ तक ये फिल हो गया। ऐसे ही इसमें लेफ्ट है, ऐसे ही इसमें राइट है। इसको हमने लेफ्ट चूज करा और हमने बोल दिया फिल लेफ्ट, देखिए ऐसे ही फिल राइट। तो देखिए तो इस प्रकार से फिल यूज कर सकते हैं। इसका दूसरा तरीका आपको बताता हूं मैं। जैसे आप यहाँ पर आए krish toyz पे, यहाँ पर देखिए जैसे आपका ना पॉइंटर चेंज हो जाएगा, मोटा प्लस से एकदम बारीक प्लस हो जाएगा। यहाँ से पकड़िए खींच दीजिए तो भी हो जाएगा, और ऐसे ही इसको पकड़ के ऊपर खींच दीजिए तो ऊपर फिल हो जाएगा। इसको पकड़ के इधर से जैसे चेंज हो गया इधर खींच दीजिए ऐसा हो जाएगा। तो जहाँ आप जाएंगे वहाँ ये फिल करता चला जाएगा। राइट साइड का है दोस्तों, राइट साइड पे पॉइंटर लेके जाना, ये देखो। तो इस प्रकार से आप खुद भी कर, मतलब शॉर्टकट तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पर आपको मेनू में जाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे इसके अंदर में Fill Series क्या चीज़ होती है। तो देखिए Fill Series क्या होती है, जैसे हमने यहाँ लिखा वन टू, इसको हमने ऐसे सेलेक्ट कर लिया। फिर हमने यहाँ क्लिक किया फ्लिप में सीरीज, बाय डिफॉल्ट सेलेक्टर आ रहा है इसमें लीनियर और लेफ्ट साइड में आ रहा है कॉलम, हमने इसको कर दिया ओके। तो देखिए ऑटोमेटिकली ये हो गया वन टू थ्री फोर, इस प्रकार से वन वन के इंक्रीमेंट से आ गया। यही काम आप इसका यहाँ से भी कर सकते थे, दोनों को सेलेक्ट करिए और यहाँ पर इस फोर हेडेड एरो को पकड़ के ड्रैग कर दीजिए, ये तब भी ऐसे काम हो जाता। तो वहाँ से भी कर सकते हैं आप इसको, यहाँ से भी कर सकते हैं। नेक्स्ट Fill Series, लीनियर ना करके हमको क्या करना है, इसमें ग्रोथ करना है। तो ग्रोथ सेलेक्ट करा, ओके कर दिया। तो ग्रोथ में क्या हुआ, one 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 only आया। फिल में गए, सीरीज में, और हमने ग्रोथ सेलेक्ट करके इस बार लिख दिया इसमें कि फोर फोर का ग्रोथ हो जाए, ओके। तो देखिए वन के बाद सीधा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, Fill Series. तो ग्रोथ में हमने लिख दिया कि हमको कितने से ग्रोथ करनी है, जैसे थ्री से, और कर दो ओके। तो देखिए टू के बाद सीधा क्या आया, सिक्स, सिक्स के बाद क्या आ गया, अट्ठारह, एटीन, इसके बाद इस प्रकार से आ गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपने वहां पर थ्री लिखा था ग्रोथ में, तो टू इंटू थ्री सिक्स, फिर six into three eighteen, eighteen into three fifty four. तो इस प्रकार से इसका ग्रोथ हो गया। फिल में गए, सीरीज में, अगर आपको एक स्टॉप वैल्यू देनी है कि यहाँ पर जाके वो रुक जाए, जैसे कि हमने लिख दिया इसमें टेन के बाद रुक जाए, ठीक है ना। तो हमने इसमें ग्रोथ क्या कर दिया, ग्रोथ इसमें टू का कर दिया, ओके। तो देखिए टेंथ के बाद रुक गया जाके, उसके बाद भले हमने सिलेक्शन कर रखा है लेकिन फिल नहीं करेगा, क्योंकि उसको हमने एक पर्टिकुलर रेंज दे दी कि इसके बाद स्टॉप हो जाए। तो इसका आप इस्तेमाल इस प्रकार से कर सकते हैं। ये डेट एंड टाइम पे लागू होता है। जैसे हमने कोई डेट लिख ली इसमें twenty four oblique zero two oblique two thousand twenty two, ऐसे हमने लिख के एंटर मार दिया, ये डेट आ गई अब हमारी। सेलेक्ट किया, फिल में गए, सीरीज में गए और ऑटोमेटिकली इसमें डेट सेलेक्ट हो गया और ओके कर दिया। तो देखिए अब कि डेट इसकी बढ़ के आ गई twenty four, twenty five, twenty six, इस प्रकार से। फिर ऑटोमेटिकली क्या हो गया, नेक्स्ट मंथ के हिसाब से one two three, one two three आ गया। Then undo, अब फिल में गए, सीरीज में, डेट ऑटोमेटिकली सेलेक्टेड है, लेकिन हमें डे नहीं बढ़ाना, हमें इसमें क्या बढ़ाना है, वीक डे दिखाना है। तो ओके करो, तो देखो दिखा दिया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, फिर सीधा आ गया ट्वेंटी एट, इसके बाद वन टू थ्री फोर इस प्रकार से दिखा रहा है। जो वीक डेज हैं आपके वो नहीं शो कर रहा है इसमें। ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन जो था सैटरडे संडे वो नहीं शो करेगा। और इसके बाद फोर फाइव, फोर के बाद फाइव सिक्स नहीं शो कर रहा क्योंकि वो सैटरडे संडे है। तो इस प्रकार से वीक डे को स्किप करवा सकते हैं। फिल्म में जाइए, फिर से सीरीज में जाइए। अब इसमें हमको क्या करना है, मंथ इंक्रीज करवाना है। तो मंथ इंक्रीज हो गए, देखिए टू थ्री फोर फाइव सिक्स इस प्रकार से मंथ इंक्रीज हो गए। Fill Series, ऐसे ही ईयर करना है तो ईयर कर दो, ओके। तो इस प्रकार से आप Fill Series का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे ही नेक्स्ट आता है Justify, इसको डिलीट करते हैं।
डिलीट, ओके। अब हमने यहाँ पर लिखा this is my first Excel tutorial on YouTube, हमने इसको लिख लिया। अब इसको हमें Justify करना है तो हम इसमें क्लिक करेंगे, फिल में जाएंगे और जस्ट प्रेस करेंगे Justify और ओके। तो देखिए Justify होके टू रोज में डिवाइड हो गया। तो इस प्रकार से आप जस्टिफिकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसमें Flash Fill। तो Flash Fill कैसे यूज करते हैं, इसके लिए हम जाएंगे शीट वन में और यहाँ हम लिख देंगे F name L name. First name में हमने लिख दिया प्रताप सिंह, अमित कुमार, राजेश, राजेश तियोतिया, then विजय कपूर। ऐसे हमने नाम लिख लिए। इन सबको कंबाइन करके हमको यहाँ लिखना है फुल नेम। अभी हम लिखते हैं तो ऑटोमेटिकली कंबाइन करना है इसको, तो उसके लिए यूज करेंगे आप Flash Fill। तो यहाँ पर हमने लिख दिया जस्ट फॉर एग्जांपल प्रताप और सिंह, एक ही सेल में लिख दिया। अब इसको हमने पकड़ा, ड्रैग कर दिया और फिल में गए और बो, बोल दिया Flash Fill। तो देखिए ऑटोमेटिकली इसने सब का सब कंबाइन करके फुल नेम बना दिया। तो इस प्रकार से आप Flash Fill का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये क्या है, अक्रॉस वर्कशीट जो है डिहाईलाइटेड है। इसको अगर आप यूज़ करना है, जैसे एक वर्कशीट से दूसरी वर्कशीट में उस समय फिल करना है, तो उस समय आपको एक पैटर्न, एक ट्रिक इस्तेमाल करनी पड़ेगी। इसमें जैसे आपके ये शीट है, इस शीट को और इस शीट को, शीट वन को, दोनों को शिफ्ट पकड़ के क्लिक कर दीजिएगा तो सेलेक्ट होगी दोनों पैरेलल शीट। अब देखिए फिल में जाइएगा, अक्रॉस वर्कशीट हाईलाइटेड हो गया और इसके साथ ऑप्शंस भी आ गए। तो इसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। लेकिन जनरली बहुत कम जरूरत पड़ती है अक्रॉस वर्कशीट, लेकिन फिर भी पड़ती है, तो आपको पता होना चाहिए कि इसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है। वापस से चलते हैं अपनी ओरिजिनल शीट पे। तो फिल यहाँ पर फिनिश होता है। नेक्स्ट आता है क्लियर। क्लियर के लिए फिर से वापस से चलते हैं अपनी शीट वन पे। यहाँ गए हम और यहाँ पर हमने लिख दिया जैसे कि krish toyz।
इसको हमने करा बोल्ड, यहाँ से करा हमने बोल्ड। फॉन्ट का साइज हमने चेंज करके कर दिया इसका समथिंग इतना बड़ा, और कलर कर दिया रेड। ये हमने फॉर्मेटिंग इस पर अप्लाई कर दी। इसको पकड़ कर ड्रैग कर लो तो सेल का साइज चेंज हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने कोई चीज़ लिख ली है। अब इसके अंदर से हमें क्या करना है, क्या क्या क्लियर करना है। जैसे हमने क्लियर पे क्लिक करा, ऐसे कई सारे कंटेंट हो सकते हैं। हमने क्लियर ऑल कर दिया तो सब कुछ गायब हो गया। यहाँ पर अगर आप लिखोगे तो सिंपल वैसे आएगा, जैसे पहले था वैसे आ गया। अंडू कर दिया हमने। क्लियर ऑल से क्या होता है, फॉर्मेटिंग भी उड़ जाएगी सारी और टेक्स्ट भी उड़ जाएगा। लेकिन अगर हम सिर्फ फॉर्मेट उड़ाना चाहते हैं, जो हमने कलर कर रखा है, बोल्ड कर रखा है, इटैलिक कर रखा है, इन सबको हटाना है तो हम यूज़ करेंगे क्लियर फॉर्मेट्स। तो देखिए सिंपल सा टेक्स्ट हो गया, लेकिन फॉर्मेटिंग हट गई, अंडू कर दिया हमने। नेक्स्ट, जैसे कि हमें क्लियर ऑल से देख लिया हमने, क्लियर फॉर्मेट देख लिया, क्लियर कंटेंट, हमें फॉर्मेटिंग नहीं उड़ानी, कंटेंट उड़ाना है। क्लियर कंटेंट पे उड़ा दिया, krish toyz हट गया, लेकिन जो भी लिखोगे आप वो फॉर्मेटिंग में आ जाएगा। नेक्स्ट क्लियर में आता है क्लियर कमेंट एंड नोट्स। अब कमेंट एंड नोट्स तो हमने डाला नहीं, तो क्लियर कैसे करेंगे? तो इसके लिए आप जाइएगा इंसर्ट में, इंसर्ट में या तो आप यहाँ से कमेंट यूज़ कर लीजिए, या फिर यहीं पर राइट साइड के बटन प्रेस करिए और इसमें देखिए दे रखा है न्यू कमेंट, इस पर क्लिक करिए और लिख दीजिए कुछ भी, हेलो प्लीज़ चेक स्पेलिंग, ये हमने लिख दिया और पोस्ट कर दिया। तो इस प्रकार से यदि आपकी एक ही वर्कबुक है जो नेटवर्क पे शेयर है, उस समय इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं कमेंट के लिए। तो इस प्रकार से कोई और दूसरा रिप्लाई करना चाहता है तो वो यहाँ पर रिप्लाई कर सकता है। तो इस कमेंट को अगर क्लियर करना है तो यूज करेंगे क्लियर कमेंट एंड नोट, ठीक है ना। इस पर क्लिक किया, देखिए हट गया, वापस अंडू किया। अब वापस से गए, इसमें अब था नोट्स भी, तो राइट क्लिक करिए और न्यू में जाइए और यहाँ नोट, न्यू नोट पे क्लिक कर देना। यहाँ लिख दीजिए जो भी लिखना हो, जैसे किसी hello this is my channel, ये हमने डाल दिया नोट। तो जब भी इस पर आप माउस ओवर करेंगे तो आपको नोट दिखाएगा उसके ऊपर में। इसको भी क्लियर करना है तो यूज़ करेंगे आप क्लियर कमेंट एंड नोट। तो इस प्रकार से आप उड़ा सकते हैं इसको। नेक्स्ट आता है क्लियर Hyperlink. अब इसमें हमने कोई Hyperlink नहीं दे रखा। Hyperlink देने के लिए क्या करेंगे, इसमें राइट साइड के बटन दबाएंगे फिर से, और इसमें सबसे लास्ट में देखिए दे रखा है लिंक। लिंक में जाइए और यहाँ पर लिख दीजिए, जैसे कि कुछ भी डाल देते हैं, krish toyz dot com, ओके, तो देखिए इस पर Hyperlink आ गई। इसको रिमूव करना है तो क्लियर में जाइए और बोल दीजिए रिमूव Hyperlink, सिंपल टेक्स्ट हो गया। तो इस प्रकार से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका Sorting. Sorting के लिए वापस से चलते हैं अपनी पुरानी शीट पे। अब इसको हमको Sorting करनी है तो यूज़ करेंगे sort A to Z, Z to A, ascending या डिसेंडिंग। हमें करना है असेंडिंग, तो हमने इसको क्लिक करा, सेलेक्ट करा और चूज करा ए टू जेड, तो ऑटोमेटिकली पहले हो चुका। रिवर्स करना है तो जेड टू ए कर दीजिए, तो देखिए जेड टू ए हो गया। तो पहले <clears throat> तो ये पहले फर्स्ट नेम के हिसाब से इसने ले लिया कि पहले जे पहले आ रहा था, अब की बार एम पहले आ रहा है। तो ये इस प्रकार से ऑटोमेटिक हो। लेकिन सपोज करो हमें पर्टिकुलर फील्ड को करना है, इसको अंडू करते हैं। हाँ, इसको अंडू किया हमने। अब हमको इसको Sorting तो करनी है, लेकिन अपने अनुसार हमें करना है sorting on the basis of earning. तो सॉर्ट में गए और हमने चूज करना है कस्टम सॉर्ट। तो यहाँ पर हमारी फील्ड्स आ जाएंगी लिख के, ये देखिए लिख के आ गई। तो इसमें आपने देखिए अर्निंग, हमने अर्निंग चूज करा और इसको कर देना है ओके। तो देखिए छोटे से बड़ी हो गई है, अंडू, ठीक है, वापस से रिवर्स कर दिया। तो इस प्रकार से आप Sorting का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका फिल्टर। फिल्टर गलत जगह लग गया, फिल्टर हमने चूज करा, इन ऐसे सेलेक्ट कर लिया फील्ड नेम, सॉर्ट में गए और हम, हमने चूज करा फिल्टर। तो देखिए फिल्टर लागू हो गया। अब फिल्टर का इस्तेमाल कैसे करते हैं, जैसे हमने यहाँ क्लिक करा, हमें सिर्फ जैक ही जैक चाहिए, बाकी कोई नहीं चाहिए, तो ओके कर दिया। तो सिर्फ जैक वाले जो डाटा वो दिखाएगा, और हमें दोनों चाहिए तो हमने दोनों सेलेक्ट कर लिया। तो इस प्रकार से कर सकते हैं। अब ऐसे ही न्यूमेरिक में कर सकते हैं कि नंबर फिल्टर लगाना है, ग्रेटर देन लेस देन, बहुत मतलब वास्ट है एक तरीके से, और इसमें Sorting भी कर सकते हैं। लेकिन जैसे एक सैंपल मैं बता देता हूँ कि जैसे इक्वल्स हमने कर दिया, वो सब वैल्यू दिखाओ जिनकी इक्वल टू होते हैं ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड तो है नहीं, ट्वेंटी टू थाउजेंड है, सॉरी इक्वल है जिनके twenty thousand, two zero three zero. अब ओके करा तो देखिए सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड जिनकी अर्निंग है उन्हीं को शो कर रहा है। तो इस प्रकार से आप इसमें फिल्टर में यूज़ कर सकते हैं नंबर फिल्टर। ये देखिए दे रखा है कि does not equal, greater than, smaller than, less than, सब कंडीशन दे रखी है। आपको जैसी कंडीशन चाहिए हो वैसा आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप लोग चाहते हैं कि आपको समझने में दिक्कत आ रही है या आप चाहते हैं इसका डिटेल बताना, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिए, मैं उसके ऊपर में डिटेल आपको बता दूंगा।
नेक्स्ट सॉर्ट एंड Filter के बाद में फाइंड एंड सर्च, वही है सेम एज फाइंड में क्लिक करा, हमें जैसे ढूंढना है जितने भी जैक हैं उन सबको ढूंढना है, जे ए सी के लिखा और हमने कर देना फाइंड। ये देखिए जितने भी जहाँ जहाँ जैक लिखा सबको फाइंड करना शुरू कर देगा। तो ऐसे ही रिप्लेस करना है कि हम सबको सब जैक को रिप्लेस करवा देना है किससे, मून नाम से। तो हमने कर दिया मून और बोल दिया रिप्लेस ऑल। तो देखिए जहाँ सब जैक लिखा था वहाँ सब लिख के आ गया मून। ऐसे ही अब इसको वापस रिवर्स करते हैं, moon with Jack replace all. इस प्रकार से आप Find and Replace का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लोज। नेक्स्ट आता है आपका इंसर्ट मेनू। इंसर्ट मेनू में सबसे पहले जो दिखाई देता है वो रहता है Pivot Table. तो Pivot Table को बनाने के लिए हमने इसको सेलेक्ट कर लेना है। नीचे भी हमारा कंटेंट है, इसको उठा के नीचे ले आओ, ठीक है ना। अब इस फिल्टर हटाना भूल गए हम लोग। इसको फिल्टर को हटाने के लिए वापस से क्या करना पड़ेगा, होम में जाएंगे और यहाँ जाके बोलेंगे फिल्टर, गायब सारे फिल्टर। अब इसको थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं ताकि फील्ड का पता रहे, बोल्ड। अब हमने इसको सेलेक्ट किया और गए इंसर्ट में, हमने चूज करा Pivot Table. Pivot Table में क्लिक करते के साथ ही ये पूछ रहा है कहाँ से, फ्रॉम टेक टेबल या रेंज या फ्रॉम एक्सटर्नल डाटा सोर्स। हमारे पास एक्सटर्नल डेटा सोर्स तो नहीं है, फिलहाल हम इसी टेबल से करेंगे तो ओके। तो रेंज हमने पहले ही सेलेक्ट कर ली तो इसलिए ऑटोमेटिक इसमें सेलेक्ट होके आ गया। और हमने बोल दिया इसमें कि जो भी रिजल्ट आएगा वो न्यू वर्कशीट पे आए, इस पे नहीं आया, ओके। तो देखिए यहाँ पर ये Pivot Table का डायग्राम बन गया। अब इसमें हमें कौन कौन सी फील्ड चाहिए, हमें सब चाहिए, first name, last name, date of birth, earning, pin code, सब चाहिए। तो देखिए इस प्रकार से ये आ गया। तो Pivot Table का जो कंट्रोल है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। अब इसको और ज़्यादा देखना है तो यहाँ पर देखिए सब देख रहा है, जैसे कि हमें स्लाइस से स्लाइसर चाहिए, स्लाइसर चाहिए तो किस चीज़ का स्लाइसर चाहिए हमें, अर्निंग्स का स्लाइसर चाहिए। तो हमने इसको क्लिक कर दिया और बोल दिया ओके। ये देखिए अलग से स्लाइसर आ गया, अंडू। तो इस प्रकार से आप इस मेनू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पर बटन्स दे रखे हैं, ये देखिए कि मैथ्यू का देखना है तो इस प्रकार से दिखा रहा है पूरा डिटेल्स, मैक का देखना है तो मैक का दिखाएगा पूरा, प्लस माइनस बटन दे रखे हैं। ऐसे ही इसमें जाएंगे आप टेबल एनालाइजर में, तो वो टेबल एनालाइजर आएगा कैसे, यहाँ पर जब जाओगे तब आएगा। ये देखिए Pivot Table एनालाइजर में इसमें आ गया। इसमें आने के बाद अब जैसे कि आपको ये बटन चार्ट बनाना है इसके ऊपर में, ये जो हमारा कंटेंट है इसके ऊपर में चार्ट बनाना है Pivot Table के ऊपर में, तो Pivot Table चार्ट पे हमने क्लिक करा, चूज कर लीजिए कौन सा आपको मतलब चार्ट चाहिए। जैसे हमें ये अच्छा लग रहा है तो हमने ओके बोल दिया।
ओके, तो देखिए इसका एक चार्ट बन के आ गया इनकी वैल्यूज़ के आधार पे। तो इस प्रकार से आप चाहें तो Pivot Table का चार्ट भी बना सकते हैं। इसको मूव करना है तो यहाँ इसको पकड़िए और ड्रैग कर लीजिए जहाँ आपको मूव करना है इसको। ये देखिए, ठीक है, अंडू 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 कर दिया हमने इसको। तो इस प्रकार से आप Pivot Table एनालिसिस में और भी अधिक इसके फीचर्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे क्लियर करना है, डालना है, डिलीट करना है, वो सब आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। अब इसको करते हैं बंद और इस शीट को करते हैं डिलीट। तो इसे डिलीट करने के लिए शीट को क्या करेंगे, इस शीट पे क्लिक करिए, लेफ्ट से राइट साइड के बटन दबाइए और बोल दीजिए डिलीट शीट। अब इसको हमने सेलेक्ट करा, फिर से इंसर्ट में गए और हमने यूज़ करा इस बार रिकमेंडेड Pivot Tables. अब इसमें से आप चूज़ कर लीजिए जो पैटर्न आपको अच्छा लगता है, ये अच्छा लग रहा है, कौन सा अच्छा लग रहा है आप देख लीजिए, रेडीमेड दे रखा है इसमें रिकमेंडेशन सारे हैं। हमें ये अच्छा लग रहा तो हमने ओके कर दिया है, वही आ गया, वही आ गया इसमें, ठीक है। तो अब इस शीट को फिर से करते हैं डिलीट, ओके। तो इस प्रकार से आप Pivot Table को इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका टेबल। जैसे हमें यहाँ पर टेबल डालना है तो इंसर्ट में गए, टेबल हमने बोला ओके, ये देखिए टेबल हमारी बनके तैयार हो गई है विद हेडिंग्स। अब हेडिंग में आप जाके चेंज कर लीजिए जैसे भी आपको करना है। इसमें जैसे लिख लीजिए first name, name, last name, तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। ये आपके टेबल बनके तैयार है कलर फॉर्मेटिंग के साथ में। अंडू, तो आपको एक तरीके से नई तरीके से फॉर्मेटिंग करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली अवेलेबल है। नेक्स्ट है इलस्ट्रेशन। इलस्ट्रेशन पर क्लिक करा, सबसे पहले आता है पिक्चर। हमने पिक्चर क्लिक करी तो पूछता है कि आपको पिक्चर कहाँ से इंसर्ट करनी है। हमने क्लिक करा दिस डिवाइस, इस डिवाइस में हमने सेलेक्ट करा पिक्चर फोल्डर। यहाँ पर देखिए पिक्चर मिल गई, इसको हमने क्लिक करा और इसको कर दिया इंसर्ट। तो देखिए पिक्चर यहाँ पर आ गई है। छोटा बड़ा आप कर सकते हैं, इसको पकड़ के ऐसे खींच लीजिए, छोटा हो जाएगा। और पकड़ के ड्रैग करना है तो बीच में से पकड़िए और कहीं भी ले जाइए इसको। तो देखिए, तो इस प्रकार से आप इमेज कॉल करवा सकते हैं excel के अंदर में। और बाकी इसकी फॉर्मेटिंग वगैरह इसमें दे रखी है, आपको कैसा फॉर्मेटिंग चाहिए, ऐसा चाहिए, कैसा चाहिए, देखिए उस पर माउस ओवर करिए वो पूरा दिखाएगा आपको। ये देखिए, अगर आपको ऐसी इमेज रखनी है तो ऐसे भी रख सकते हैं। तो ये फॉर्मेटिंग है, इमेज की फॉर्मेटिंग आप कर सकते हैं। नेक्स्ट इसको करते हैं डिलीट। इंसर्ट में गए वापस से, इंसर्ट में जाने के बाद फिर से गए इलस्ट्रेशन में पिक्चर, फिर क्लिक करेंगे स्टॉक इमेजेस पे। आप यहाँ से भी इमेज चूज कर सकते हैं। इस पर क्लिक करा और हमने चूज कर दिया इंसर्ट। तो देखिए ये आ गया। अगर आपके पास नहीं है तो आप ऑनलाइन भी इमेज इसमें इंसर्ट करवा सकते हैं। इलस्ट्रेशन पे जाइएगा, यहाँ क्लिक करिएगा पिक्चर में स्टॉक इमेजेस। ऐसे ही ऑनलाइन पिक्चर चाहिए तो इस पर क्लिक करिए ऑनलाइन पिक्चर पे। ये देखिए आ गई। एनिमल्स में गए, हमने चूज कर लिया इसमें से ये प्लेन, और इसमें एरर आ गया, कोई इशू नहीं है। इलस्ट्रेशन में गए, पिक्चर्स में क्लिक करा, ऑनलाइन पिक्चर पे हमने क्लिक करा और इसमें से आपकी बार ये चूज़ कर लेते हैं, उसमें कुछ एरर आ गया तो हमने चूज़ करा इसको और इंसर्ट करा दिया। देखिए आपकी पिक्चर आ गई इसमें, ठीक है। तो ऑनलाइन पिक्चर के साथ इसका वो भी आ गया डिटेल्स। क्लिक करो, डिलीट कर सकते हो इसको। इसको क्लिक करा और आप करते हैं डिलीट। तो इस प्रकार से आप इंसर्ट कर सकते हैं ऑनलाइन पिक्चर, स्टॉक इमेजेस, या फिर अपने डेस्कटॉप पे अगर कोई पिक्चर है वो भी डाल सकते हैं इसमें। नेक्स्ट आता है शेप्स एंड साइज। अगर इसमें कोई इंसर्ट करना है हमें शेप्स एंड साइज, हमने ये चूज कर लिया है ये वाला। क्लिक करने के बाद इसको ड्रैग कर लो। इस प्रकार से आप शेप एंड साइज भी इसके अंदर में इंसर्ट कर सकते हैं। इंसर्ट, इस प्रकार से आप इसमें शेप्स इंसर्ट कर सकते हैं। जो शेप आपको अच्छा लगे वो आप शेप इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखिए। नेक्स्ट चले फिर से इंसर्ट में, इलस्ट्रेशंस में, और आपके पास आता है Icons. जैसे आपको आपको Icons डालने हैं तो आप क्लिक करेंगे Icons पे। हमने जैसे कार का चूज कर लिया है और कर दिया इंसर्ट। ये देखिए कार आ गई हमारी यहाँ पर। तो इस प्रकार से आप आइकन को भी इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर इंसर्ट में गए, इलस्ट्रेशन पे गए, वापस अब चाहिए हमें 3D Models इसके अंदर में, इस पर हमने क्लिक करा। यदि हमारे इस डिवाइस में तो है ही नहीं 3D Models, तो हम क्या यूज़ करेंगे, स्टॉक। इस पर क्लिक करा और चूज कर लिया हमने डायनासोर वाला फोटो, और देखते हैं डायनासोर कहाँ पर है। क्लिक करा और कर दिया इंसर्ट। ये देखिए भागता हुआ डायनासोर इसमें इंसर्ट हो गया, एनिमेटेड इसको बोलते हैं। इसको आप कहीं भी मूव कर सकते हैं और इसको रोकना है तो यहाँ पॉज पे क्लिक कर सकते हैं। वापस से क्लिक करेंगे तो चलना शुरू हो जाएगा। अब इसका डायरेक्शन चेंज करना है हमें, ऐसा नहीं फ्रंट करनी साइड का चाहिए, तो इसको यहाँ से पकड़ के आप ड्रैग कर सकते हैं। इसको ऐसे मूव करिए तो ये घूम जाएगा, ऊपर नीचे आजू बाजू सब जगह घुमा सकते हैं इसको। ये देखिए ऐसे ऐसे ऐसे, जैसे चाहो वैसे घुमा लो उसको। रख दिया और वापस से कर दो प्ले, तो ये वहाँ भागना शुरू हो जाएगा इसका। तो इस प्रकार से आप 3D images के अंदर में डाल सकते हैं। नेक्स्ट, दोस्तों थ्री डी इमेज को कैसे यूज़ करते हैं और थ्री डी इमेज को कैसे हम और ज़्यादा कस्टमाइज़ कर सकते हैं, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर रखी है पावर पॉइंट की, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसको आप जाके देख सकते हैं। वैसे ही इमेज जो हमने इंसर्ट करी थी, इमेज, स्टॉक इमेज या फिर इस डिवाइस की इमेज जो भी, उसको अगर फॉर्मेटिंग करनी है तो उसकी भी जो ट्यूटोरियल है मैंने पावर पॉइंट में दे रखी है। सेम वही एडिटिंग, वही कस्टमाइजेशन यहाँ पर भी एप्लीकेबल है, उसकी लिंक मैं आपको दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। इसमें फिर से क्लिक करते हैं इलस्ट्रेशन में, स्मार्ट, इस बार क्या आता है Smart art, इस पर हमने क्लिक करा, Smart art पे चूज कर लीजिए। जैसे हमें फ्लो चार्टिंग बनानी है, कुछ भी बनाना है, कि एक ऑर्गेनाइजेशन का चार्ट बनाना है, तो उस समय आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हमने इसको क्लिक कर दिया और बोल दिया ओके, तो देखिए यहाँ पर अपना टेक्स्ट डाल दीजिए, पूरा चार्ट तैयार है आपका, स्मार्ट चार्ट। जैसे ऑर्गेनाइजेशन जनरली लगता है उस हिसाब से हम इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। इलस्ट्रेशन में गए, फिर से गए स्मार्ट चार्ट में, और इधर से कैटेगरी वाइज चूज कर सकते हैं। जैसे आपको स्मार्ट चार्ट कैसे शो करना है, ऐसे शो करना है सर, सर्कल में, तो कर दिया ओके। यहाँ पर टेक्स्ट डाल दीजिए, आपका जो एडिटिंग करनी है वो इस से एडिटिंग करके चिपका दीजिए, आपका चार्ट तैयार है। ऐसे ही नेक्स्ट आता है इसमें इलस्ट्रेशन में गए और स्क्रीन शॉट्स, हमने इस पर क्लिक करा और ये स्क्रीनशॉट हमने यहाँ से ले लिया, जैसे इस फ्लावर का इतना भाग ले लिया ओके। तो देखिए स्क्रीनशॉट यहाँ पर आ गया। तो इस प्रकार से आप इंसर्ट में इमेजेस, स्टॉक इमेजेस सब डाल सकते हैं, थ्री डी वगैरह सब डाल सकते हैं और स्क्रीनशॉट भी डाल सकते हैं इसके अंदर में। नेक्स्ट आता है रिकमेंडेशन चार्ट, रिकमेंडेड चार्ट, इस पर हमने क्लिक करा, अपने डेटा को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया और इसको चूज करा रिकमेंडेड चार्ट। तो इसने हमें रिकमेंड करा ये वाला चार्ट, तो इसमें से आप कोई भी चूज करना चाहे तो कर सकते हैं। जैसे हमने चूज करा इसको और बोल दिया ओके, तो देखिए चार्ट बनके तैयार है। अंडू। नेक्स्ट जाते हैं फिर से इंसर्ट में। अब नेक्स्ट आता है इसमें जैसे हमें बार चार्ट बनाना है, पाई चार्ट बनाना है, कौन सा चार्ट बनाना है, आप इसमें चूज कर सकते हैं। जैसे जैसे आप उस पर माउस ओवर करेंगे आपको नीचे दिखाता रहेगा, तो आपको जो अच्छा लगे वो चार्ट इसमें आप इंसर्ट कर सकते हैं। देन आता है आपका इंसर्ट लीनियर और एरिया चार्ट, इसको हमने क्लिक करा, आप चूज कर लीजिए कौन सा अच्छा लग रहा है। जैसे इसको क्लिक करा तो इस प्रकार का चार्ट आ जाएगा, नहीं तो ऐसा आ जाएगा। नेक्स्ट आता है इसमें इंसर्ट लाइन और एरिया चार्ट। तो अगर आपको इसमें से जैसे लाइन चार्ट चलना चाहिए तो इस पर क्लिक कर लो, या फिर टू डी एरिया चार्ट चाहिए तो इस पर क्लिक कर लो। लाइन चार्ट ये रहा, तो इसको क्लिक करके ओके कर सकते हैं आप। नेक्स्ट आता है आपका पाई चार्ट। जैसे हमें पाई चार्ट चाहिए इस प्रकार से अगर आप चाहें तो वैसा जैसे चाहें वैसा इसमें यूज़ कर सकते हैं। मोर पाई चार्ट पे क्लिक कर देंगे तो और बहुत सारे इसके ऑप्शन आ जाएंगे, उसमें सारे ही आ जाएंगे। फिर जैसे आपको चाहिए वैसा आप चार्ट इसमें इंसर्ट कर सकते हैं।
नेक्स्ट आता है इसमें इंसर्ट हायरार्की चार्ट। इस पर हमने क्लिक करा और क्लिक कर दिया तो देखिए हायरार्की चार्ट हमारा बनके तैयार है। सिर्फ क्लिक करना है, पैटर्न चेंज करना है तो यहाँ से आप चूज कर लीजिए कौन सा आपको पैटर्न अच्छा लग रहा है। ये हमने क्लिक करा तो ये इस प्रकार से चेंज हो गया। तो जैसा आपको चाहिए वैसा आप इसमें बना सकते हैं, अंडू अंडू इस प्रकार से। इंसर्ट स्टैटिस्टिक चार्ट, इस पर क्लिक करा, आपको कैसे चाहिए हिस्टोग्राम, ये जैसे चार्ट चाहिए आपको वैसे चार्ट इसमें मिल जाएगा। इंसर्ट स्कैटर, इस पर हमने क्लिक करा और ये इस प्रकार से आप जैसा आप चाहें वैसा आप डेटा देख सकते हैं। इस पर हमने क्लिक करा है, ये ले लेते हैं। तो देखिए इस प्रकार से चार्ट आ गया इस डाटा के अनुसार। तो जैसा आप चाहें वैसा चार्ट यहाँ पर अवेलेबल है। नेक्स्ट आता है हमारा वाटरफॉल चार्ट या राडार चार्ट। इस पर हमने क्लिक करा, ये चूज करा तो ये आएगा। जैसा आप इसमें चार्ट के वेरिएशंस हैं जो आप चाहें वो इसमें चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कॉम्बो। कॉम्बो पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार के चार्ट आएंगे आपके। नेक्स्ट आता है इसके अंदर में Line Sparkline. इसके लिए हम चलेंगे शीट नंबर वन पर, जिस पर हम जिस पर हमने ऑलरेडी कुछ डाटा टाइप कर रखा है। इसको कर लेते हैं बोल्ड, कंट्रोल बी प्रेस करके, और ये बन गया हेडिंग हमारी, ये नीचे अमाउंट वगैरह है। तो इसके आधार पे हम अब बनाएंगे चार्ट। तो जैसे कि है ये है अमित जी, अमित का हमने डाटा सेलेक्ट करा और क्लिक करा Line Sparkline पे, लेकिन हमको चाहिए कहाँ, ये देखो ऑटोमेटिकली रेंज सेलेक्ट होके आ गया और यहाँ पर हमको चाहिए इसका रिजल्ट। तो ओके करते साथ ही देखिए इसका एक चार्ट बन के आ गया ये कि कैसे इसका ग्रोथ हुआ, क्या हुआ, आखिरी में माइनस सिक्स थाउजेंड इसलिए करके निगेटिव डाउन चला गया। तो एक सेल के अंदर जब हमको कोई ग्राफ शो करना होता है तो उस समय हम यूज़ करते हैं Line Sparkline. इसका अगर आपको चेंज करना है तो आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं इसमें से, जैसे ये चूज़ कर लीजिए, कोई सा भी चूज़ कर लीजिए, जैसे आपको अच्छा लगे वो हिसाब से चूज़ कर लीजिए। वापस से चलते हैं। अब की बार हमने इसको सेलेक्ट करा, फिर से गए इंसर्ट में। इंसर्ट में जाने के बाद अब की बार हमने चूज़ करा कॉलम। कॉलम पे क्लिक करते के साथ ही ये ऑटोमेटिकली रेंज सेलेक्ट हो गया। अब हमें देने का यहाँ पर और कर दो इसको ओके। तो देखिए कॉलम वाला इसमें बन के आ गया। ये देखिए ग्रोथ के हिसाब से पूरा मतलब जो ग्राफ होता है पूरा इसके अंदर में बन के आ गया। ऐसे ही अब हमको देखना है विन या लॉस, तो इसके लिए हम जाएंगे वापस से इंसर्ट में और क्लिक करेंगे विन ऑब्लिक लॉस पर। रेंज सेलेक्ट हो गई और हमको चाहिए कहाँ, यहाँ पर, और हमने बोल दिया ओके। तो देखिए रेड कलर से जितना भी है ये सब क्या है, लॉस, और जो ऊपर है अदर कलर से वो है प्रॉफिट। तो इस प्रकार से आप विन या लॉस का ही बना सकते हैं, जो आपको पसंद आए वो कलर चूज कर लीजिए इसमें से, ठीक है। तो इस प्रकार से आप फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं, एडिट डेटा कर लो, लाइन कर लो, कॉलम कर लो, जो भी करना है आप फर्दर एडिटिंग कर सकते हैं। कोई आपको इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिएगा।
नेक्स्ट आता है स्लाइसर। ये मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, जब आप Pivot Table इंसर्ट करते हो उस समय ये आप यूज़ करते हो स्लाइसर टाइमलाइन, ठीक है। नेक्स्ट आता है लिंक। जैसे अमित को हमें एक Hyperlink देनी है तो क्लिक कर दिया हमने लिंक पर, लिंक पर हमने इसको दे दिया, जैसे कि आप दे सकते हैं H T T P slash slash Google dot com और कर दिया ओके। तो देखिए अमित के ऊपर में Hyperlink के आगे एक हैंड आ रहा है, शो कर रहा है। जब इस पर आप क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली आपको इस वेबसाइट पे लेके चला जाएगा। तो इस प्रकार से आप Hyperlink डाल सकते हैं। Hyperlink आपको हटाना है तो क्या करेंगे, राइट साइड के बटन दबाइएगा और यहाँ पर लिखा हुआ है रिमूव Hyperlink. एडिट करना है तो एडिट भी कर सकते हैं, क्लिक करना है रिमूव Hyperlink. तो देखिए Hyperlink ऑटोमेटिकली यहाँ से हट गया। ऐसे ही आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया था कमेंट सेक्शन, कमेंट कैसे डाला जाता है। इसमें कमेंट पे क्लिक करा, आप इसमें लिख दीजिए कुछ भी, हेलो जैसे कुछ भी लिखना है तो पोस्ट, ये हो गया कमेंट। यहाँ पर देखिए जब भी आप इस पर माउस ओवर करेंगे तो कमेंट दिखाएगा। इसको कमेंट को डिलीट करना है तो इस पर राइट साइड के बटन दबाइए, डिलीट कमेंट पे क्लिक कर दीजिए, डिलीट हो गया। तो इस प्रकार से आप डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट है इसके अंदर में टेक्स्ट, यहाँ पहले माउस रखते हैं, टेक्स्ट बॉक्स। अगर हमको टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ करना है तो उस समय आप यूज़ करेंगे टेक्स्ट बॉक्स। इसके अंदर कुछ भी लिख दीजिए, hello this is my text box. ये हो गया हमारे टेक्स्ट बॉक्स तैयार। छोटा साइज करना है छोटा कर दीजिए, जितना कंटेंट उसके हिसाब से करना है तो उतना ही कर सकते हैं आप इसको। ये टेक्स्ट बॉक्स हो गया जिसको आप कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। नेक्स्ट है टेक्स्ट के अंदर में header and footer. Header footer पे क्लिक करिए तो इस प्रकार का स्क्रीन लेआउट आ जाएगा। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है हेडर, इसमें आप लिख दीजिए, जैसे यहाँ लिख दीजिए हमने krish toyz, ये हमने यहाँ लिख दिया। इसको अगर बोल्ड करना है तो कंट्रोल बी प्रेस कर दीजिए, बोल्ड हो गया। और ऐसे ही अब हमें फुटर पे जाना है तो फुटर पे जाने के लिए आप इसको ड्रैग कीजिए और स्क्रॉल कीजिए। ये देखिए नीचे आ गया फुटर। फुटर में हमने लिख दिया चैनल, चैनल ऐसे लिख दिया। तो ये हर पेज पे अब शो करेगा हेडर फुटर, जैसे आप एम एस वर्ड में करते थे उसी में वही चीज़ यहाँ पर अवेलेबल है। वापस से नॉर्मल व्यू करना है उसके पहले देख लेते हैं, फाइल में गए, प्रिंट में गए, ये देखिए प्रीव्यू में दिख रहा है krish toyz हेडर आ गया और नीचे चैनल लिख के आ गया फुटर। एस्केप, डिलीट करना है तो डिलीट कर दीजिए, और इनकेस वापस से नॉर्मल व्यू में जाना है तो व्यू मेनू पे यहाँ क्लिक करिए और नॉर्मल पे क्लिक कर दीजिए। तो इस प्रकार से वापस हम इसमें नॉर्मल में आ गए। Next insert header and footer के बाद में आता है वर्ड आर्ट। इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो इस प्रकार के कुछ फॉर्मेट्स अवेलेबल है हमारे पास। जैसे हमने इस पर क्लिक करा तो इसमें लिख सकते हो जैसे आपको लिखना है।
krish toyz. तो इस प्रकार से आप वर्ड आर्ट रेडीमेड फॉर्मेट के साथ अवेलेबल है, जिसको आप इस इजीली इस्तेमाल कर सकते हो, कहीं भी पेश कर सकते हैं। एक तरीके से ये कहीं भी मूव कर सकते हैं इसको आप। ये देखिए, अब इसके अंदर कुछ चेंज करना है तो इसको डबल क्लिक करिए, शेप फॉर्मेट आ जाएगा यहाँ पर। इसके अंदर में जो सा आपको फॉर्मेट अच्छा लगता है वो चूज़ करिए, चेंज कर लीजिए। जैसे इसको चेंज कर दिया, जो आपको पैटर्न अच्छा लगता है वो आप पैटर्न चूज़ कर सकते हैं। अब बॉर्डर जैसे मुझे ऐसे चाहिए ग्रीन के ऊपर या ऑरेंज रेड के ऊपर, इस प्रकार से चाहिए, तो देखिए इस प्रकार से भी अवेलेबल हो गया। तो जैसे आप फॉर्मेटिंग चाहें वैसे इसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। आउटलाइन अगर मुझको चेंज करनी है, कौन सी करनी, ग्रीन करनी है तो ग्रीन हो गई है इसकी आउटलाइन। तो इसको जूम करके दिखाते हैं आपको ग्रीन आउटलाइन, ये देखिए दिख गई ग्रीन। ऐसे ही इसका जो इफेक्ट्स हैं वो चेंज करने हैं तो वो भी कर सकते हैं। जैसे ग्लो करना है तो देखिए थोड़ा सा ग्लो हो गया है। और, और भी कुछ करना है, जैसे थ्री डी रोटेशन करना है, ऐसे ऐसे करना है, जैसे करना है। ये देखिए साथ साथ इसमें इफेक्ट्स आते जा रहे हैं। ये देखिए ऐसा करना तो ऐसा हो जाएगा। जैसे आपको इसमें फॉर्मेटिंग करनी है वो आप इसमें कर सकते हैं, किसमें, शेप फॉर्मेट में जाके इस प्रकार से आप कर सकते हैं। टेक्स्ट फिल करना है, टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो वो भी कर सकते हैं। जैसे हमने कर दिया इसको ये वाला कलर, ये देखिए। तो इस प्रकार से आप इसकी वेरियस टाइप से फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। तो इसको करते हैं डिलीट, ये हो गया वर्ड आर्ट। नेक्स्ट वापस चलते हैं इंसर्ट में, टेक्स्ट में। नेक्स्ट आता है सिग्नेचर लाइन। इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो इस प्रकार से फॉर्मेट आएगा। तो जो अपने डिजिटल सिग्नेचर होते हैं वो आप अगर इसमें इंसर्ट करना चाहते हैं तो वो यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपके पास डिजिटल सिग्नेचर होने चाहिए। नेक्स्ट आता है इसमें ऑब्जेक्ट। यदि आपको किसी जैसे पीडीएफ फाइल में से, ये excel में से, ये पावर पॉइंट में से कोई लेके यहाँ पर एज ए ऑब्जेक्ट पेश करना है, जैसे मैं पावर पॉइंट कर देता हूँ, अगर हमारे पास फाइल होती है तो हम फाइल भी इंसर्ट करते हैं, ओके कर देते हैं। तो देखिए ये एज ए ऑब्जेक्ट आ गया हमारे पास में। इस पर देखिए पावर पॉइंट का ये आ गया, यहाँ लिख दो जैसे krish toyz, ये हमने लिख दिया। यहाँ पर मतलब जो भी प्रेजेंटेशन में लिखना चाहते हो, यहाँ शो करना चाहते हो, साथ साथ यहाँ शो कर सकते हो, लेकिन हमें इतना रख के छोड़ना है। तो ये एक तरीके से ऑब्जेक्ट के रूप में आपके पास यहाँ पर इंसर्ट हो गया, जिसको आप मूव कर सकते हैं इजीली कहीं पर भी। तो ये हो गया insert object, text object. Next आता है हमारा सिंबल। सिंबल के अंदर में दो चीज़ आती हैं, इक्वेशन एंड सिंबल्स। अगर हमें कोई इक्वेशन यहाँ पर इंसर्ट करनी है तो आप यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करिए, जो इक्वेशन आपको सही लगती है अपने हिसाब से उसको आप इंसर्ट कर दीजिए। यहाँ पर क्लिक करा तो देखिए इक्वेशन आ गई है।
जब इक्वेशन आती है तो इस पर देखिए आप इक्वेशन का एक अलग से टैब मेनू भी खुल जाता है, जिसके अंदर में आप इसको करेक्शन कर सकते हैं। या इसे इसको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं आप जैसे भी चाहें। किसी इक्वेशन में कुछ चेंज करना है तो यहाँ क्लिक करिए, देखिए इक्वेशन टैब पे चले जाएंगे। यहाँ पर अगर आपको चेंज करना है, कोई और इक्वेशन लगानी है तो इसको क्लिक कर दीजिए, ये देखिए और इक्वेशन इसमें इंसर्ट हो गई। अंडू कर दिया हमने इसको। वापस से गए इक्वेशन मेनू में और जैसे ये लगाना है साइन वगैरह कुछ लगाना है, यहाँ पर मुझे ये साइन भी चाहिए, इसके यहाँ पर, यहाँ पर ले लेते हैं और हमने इंसर्ट कर दिया ये वाला साइन, तो देखिए इंसर्ट हो गया। अंडू किया हमने, ये साइन लगाना है तो देखिए ये साइन यहाँ पर अप्लाई हो गया। तो जैसे आपको चाहिए वैसे आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। और अगर आपको खुद की इक्वेशन यहाँ पर राइट करनी है तो वापस से जाइए इंसर्ट मेनू में, सिंबल्स पर क्लिक करिए और सीधा इक्वेशन पर क्लिक कर दिए, ये ऐसा आ गया और इक्वेशन मेनू में आप आ गए हैं। मैनुअली आप खुद ही एक एक वो लगा सकते हैं, जैसे इसको लगा दिया पाई, ये जो साइन लगाने हैं आपको वो आप लगा सकते हैं। फ्रैक्शन ऐसे शो करना है तो वो आ जाएगा। तो जो आपको चाहिए, जैसा चाहिए इक्वेशंस आपको सही लगता है वो आप उस पर क्लिक कर दीजिए, वो इक्वेशन यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगी। ये हो गया इक्वेशन। वापस से जाते हैं इंसर्ट मेनू में, सिंबल्स के अंदर में जाते हैं और यहाँ देखिए नेक्स्ट आता है सिंबल्स। जैसे हमको इसको डेडिकेट करना है कि डॉलर्स है, रुपीस है, जो भी है, तो सिंबल में जाएंगे, यहाँ क्लिक करा और देख लीजिए जो आपको सिंबल चाहिए यहाँ पर वो आप सिंबल इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे रुपीज़ का करना है तो रुपीज़ पे हमने इंसर्ट कर दिया, तो देखिए रुपीज़ का सिंबल यहाँ पर आ गया। ऐसे ही जो भी आपको सिंबल चाहिए यहाँ पर आप इसको मूव करके देख सकते हैं स्क्रॉल डाउन को, और जो आपको सही लगे वो आप उसको इंसर्ट कर सकते हैं। और अदर, अदर चाहिए तो इसमें क्लिक करके आप देख सकते हैं कैसे कैसे सिंबल्स आ रहे हैं। ये देखिए इतने सारे फॉन्ट्स दे रखे हैं, इनका आप क्लिक करिए और उसके अकॉर्डिंगली सिंबल्स भी आ जाएंगे जैसे आपको चाहिए। ठीक है, क्लोज, इसको करते हैं अंडू। तो ये खत्म होता हमारा इंसर्ट मेनू। यहाँ पर इंसर्ट मेनू के बाद हमारा नेक्स्ट आता है Page Layout. Page Layout में जाते के साथ ही स्टार्टिंग में आपको दिखाई देगा थीम्स। थीम्स अगर हमको कोई अप्लाई करनी है तो देखिए इसको यहाँ पर जैसे माउस ओवर करेंगे तो आपको इफेक्ट दिखाई देगा कि कौन सी थीम अप्लाई हो रही है यहाँ पर। लेकिन जैसे हमने कोई इसमें इंसर्ट करा ग्राफ वगैरह, इसको हमने सेलेक्ट किया, इंसर्ट में गए और हमने यहाँ से चूज़ कर दिया बार वाला एक ग्राफ, यहाँ हमने इंसर्ट कर दिया इसको। यहाँ पर फिर से इंसर्ट में गए, इलस्ट्रेशन के अंदर में गए, यहाँ से हमने शेप चूज़ करी कोई भी एक, जैसे हमने चूज़ कर लिया है ये शेप, यहाँ हमने इसको ड्रॉ कर दिया, ऐसे हमने बना के रख दिया। एकदम ऑल ऑफ द सडन हमें सपोज करो एक excel शीट के अंदर हमें पूरा मतलब कलर का सेटअप चेंज करना है, तो उस समय हम जाएंगे Page Layout में और चूज़ करेंगे थीम्स। ये देखिए थीम्स पे जैसे माउस ओवर कर रहे हैं सारे ऑब्जेक्ट के कलर चेंज हो रहे हैं। जो जो आपने इसमें इंसर्ट करा ग्राफ शेप जो भी करा वो सबका पूरा लुक ओवर चेंज हो रहा है। देखिए जैसे अभी ब्लू कलर का बना रखा है ना, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए पूरा चेंज हो गया कलर पैटर्न।
अंडू कर दिया मैंने। वापस से अगर सपोज को मैनुअली करना है तो कलर स्कीम में जाइए, ये देखिए जैसे इस पर ले जाएंगे कलर चेंज होते दिख जाएंगे आपको यहाँ पर, उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। वैसे ही फॉन्ट चेंज करना है तो देखिए इस पर घुमाते रहिए माउस और जो आपको चाहिए उस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। ऐसे ही आता है इफेक्ट्स। इफेक्ट्स में देखिए जैसे जिस पर आप घुमाएंगे ये देखिए, इसमें देखते रहेंगे, सर्कल पे देखते रहिए, ये देखिए इसमें सर्कल में चेंज हो रहा है, ग्लो व्लो जो भी करना है इसमें आप इस पर माउस ओवर करिए वो आपको चेंज करके दिखाएगा और जो आपको अच्छा लगे उसको आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यह हमारा ख़त्म होता है यहाँ पर थीम का। ऐसे ही आता है हमारे जैसे पेज का मार्जिन वगैरह सेट करना है तो उस समय हम चूज़ करेंगे मार्जिन। अभी क्या आ रहा है इसमें नॉर्मल आ रहा है, उसके बाद वाइड आ रहा है, उसके बाद आ रहा है नैरो। हमें खुद से मैनेज मतलब मैनेज करना है तो उस समय आप इस पर क्लिक करिए और जैसे हमें टॉप मार्जिन कम करनी है, लेफ्ट कम करनी है, जीरो करनी है, जैसा करना वैसा आप इसको सेट कर सकते हैं। ज़्यादा बढ़ानी तो बढ़ा दिया, अपने पेज के अकॉर्डिंगली आप नाप के उसके हिसाब से कर सकते हैं। देन आता है ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन मतलब जैसे हमें पोर्ट्रेट मोड में चाहिए कि लैंडस्केप मोड में चाहिए तो उसके में यूज़ करेंगे आप ओरिएंटेशन। तो अभी फिलहाल पोर्ट्रेट मोड में लैंडस्केप में करना है तो लैंडस्केप पे कन्वर्ट हो जाएगा। जब आप प्रिंट आउट देखेंगे इसका फाइल में जाइए प्रिंट में तो देखिए लैंडस्केप फॉर्मेट में आ गया। इसको अगर आप चेंज करते हैं ओरिएंटेशन को पोर्ट्रेट करते हैं तो जब प्रिंट इसमें जाएंगे तो देखिए इसमें पोर्ट्रेट मोड में आ गया है। तो ये हो गया ओरिएंटेशन। ऐसे ही पेपर का साइज चेंज करना है, बाय डिफॉल्ट हम लोग निकालते हैं ए फोर साइज पे प्रिंट आउट। आपको चेंज करना है तो ए थ्री वगैरह भी कर सकते हैं, लीगल वीगल जो भी आपका पेपर का पैटर्न है, ये कई सारे पैटर्न्स हैं, जो साइज शेप में आपके पास पेपर अवेलेबल है उस हिसाब से आप उसको सेटअप कर सकते हैं। ज़्यादा है तो मोर पेपर साइज में चले जाइए, खुद ही मैनुअली यहाँ पर जाकर सेटअप कर लीजिए जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है। कैंसिल। नेक्स्ट आता है प्रिंट एरिया। जैसे आपको कुछ सेलेक्टेड पोर्शन ही आपको प्रिंट निकालना है, जैसे मुझे 2019 और सिर्फ इतना ही डाटा ही प्रिंट आउट चाहिए तो मैंने इसको सेलेक्ट कर देना है और कर देना है सेट प्रिंट एरिया। हो गया। फाइल में जाइए, प्रिंट में जाइए तो देखिए सिर्फ इतना ही कंटेंट प्रिंट होगा, बाकी का प्रिंट नहीं होगा। तो अगर ऐसे आपको डिलीट करने की जरूरत नहीं है या अलग फाइल बनाने की जरूरत नहीं है। अंडू कर देते हैं इसको वापस से और देखते हैं हटा कि नहीं हटा। प्रिंट इनकेस अंडू भी नहीं करना है, आपको हटाना है मैनुअली, तो इसको जैसे हमने सेलेक्ट किया इसको कर दिया सेट प्रिंट एरिया, सेट कर दिया। अब फाइल में गए, प्रिंट में गए, देखिए इतना ही सेलेक्टेड आ रहा है। हटाने के लिए दूसरा तरीका भी है कि इसमें आता है क्लियर प्रिंट एरिया। फाइल में जाइए और प्रिंट में देखिए वापस से सारा का सारा डाटा इसमें प्रिंट मतलब प्रिंट आउट होएगा जो भी हमारे इस पे शीट पे अवेलेबल है। नेक्स्ट आता है इसमें ब्रेक्स। अब सपोज करो मैं इस, इसके बाद में मुझे एक पेज ब्रेक देना है तो यहाँ पर क्या कर दूंगा, इंसर्ट पेज ब्रेक, इसके बाद नेक्स्ट पेज पे चला जाएगा। प्रिंट में जाइए, ये देखिए, और नेक्स्ट पेज पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पे ये कंटेंट आएगा। तो हमने मैनुअली पेज ब्रेक दिया है कि हमें यहाँ पर पेज ब्रेक चाहिए। ऐसे ही बैकग्राउंड हमें चेंज करना है तो बैकग्राउंड पे क्लिक करिए, बैकग्राउंड पे क्लिक करने के बाद अब हमें हमारे पास तो फाइल तो है नहीं, ना वन ड्राइव पे कुछ डाटा है, तो बिंग में हम सर्च कर लेते हैं बैकग्राउंड क्या चाहिए, एरोप्लेन, और हमने एंटर कर देना इसको। ये हमने एरोप्लेन क्लिक किया और बोल दिया इंसर्ट। तो देखिए ये हमारी इसमें बैकग्राउंड में इंसर्ट हो गया ये एज ए इमेज। तो आप जो भी इसमें टाइप करेंगे वो इसके ऊपर ही टाइप होगा। तो ये बैकग्राउंड इमेज हमने सेट कर दी है इसकी शीट की, जो देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। इसको कर दें अंडू, अंडू। तो इस प्रकार से बैकग्राउंड भी डाल सकते हैं। प्रिंट टाइटल्स, अब क्या होता है, जैसे हमने इसको मैनुअली करके दिखाता हूँ। यहाँ पर हमने एक ब्रेक लगा दिया, इंसर्ट पेज ब्रेक, फाइल में गए, प्रिंट में गए, तो ये देखिए इसमें सिर्फ लिख के आ रहा है नेम रमेश, और ये नेक्स्ट करो 2019, जो ईयर थे ऊपर हेडिंग वो हर पेज में नहीं आ रहा। ये हमारी हेडिंग बनानी है इसको कि ये हेडिंग है, ये ये ऊपर से लेके ये जो पूरी है ना, ये हमें हेडिंग शो करनी है एज ए, और हर पेज पे प्रिंट आउट होना चाहिए। तो इसके लिए आप क्या करोगे, पेज लेआउट में जाएंगे और इसको बोल देंगे, इसको सेलेक्ट करके प्रिंट टाइटल्स पे क्लिक करेंगे, और प्रिंट टाइटल्स में जाने के बाद ये पूछेगा कि किस एरिया को आपको करना है टाइटल, तो इसको क्लिक करिए यहाँ पर, ये आपका टाइटल है, इस पर क्लिक करा, ओके बोल दिया। फाइल में गए, प्रिंट में गए, तो देखिए उस ऊपर में लिख के आ रहा है ना 2019 19। उसके बाद नेक्स्ट पेज में गए, इसमें भी देखिए नेम 2019 वगैरह सब लिख के आ रहा है। तो कई लोगों की शिकायत होती है कि हमारी जो हेडिंग है, ये जो हेडिंग है हमारी सिर्फ फर्स्ट पेज पे आती है और कंटिन्यूस में कई सारा डाटा है, तो नेक्स्ट पेज में हेडिंग नहीं आती, सिर्फ कंटेंट ही कंटेंट आता है। तो उस समय आप यूज़ करेंगे यहाँ पर प्रिंट टाइटल। नेक्स्ट है इसके अंदर में विड्थ। विड्थ क्या चीज़ होती है, नेक्स्ट है इसके अंदर में विड्थ। तो विड्थ क्या चीज़ होती है, अब देखो इसमें हमने क्लिक करा वन पेज, देन मतलब कोई भी क्लिक कर रहे हैं कुछ इफेक्ट दिखाई नहीं दे रहा आपको, है ना। इसका इफेक्ट बताता हूँ कैसे होता है। तो प्रिंट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ दिखा रहा है टू पेजेस, पहले पेज पे ये होगा, दूसरे पेज पे ये प्रिंट आउट होगा। हम चाहते हैं दोनों को दोनों पेज का डाटा एक सिंगल पेज में आ जाए, तो हम यहाँ पर ऑटोमेटिक को हटा के चूज करेंगे वन पेज। फाइल में जाइए, प्रिंट पे क्लिक करिए, तो देखिए दो पेज का जो डाटा था वो सिंगल पेज पे श्रिंक होके प्रिंट आउट होके आ जाएगा। तो ये विड्थ वाइज था, अगर राइट साइड में स्प्रेड हो रहा है तो आप यूज़ करिए विड्थ। इनकेस अगर नीचे फ्लो हो रहा है डाटा टू पेजेस में और आप चाहते हो उसको श्रिंक करके एक पेज में, तो उस समय आप यूज़ करेंगे हाइट में। हाइट में वन पेज चूज़ करिएगा। वापस इसको ऑटोमेटिक कर देते हैं।
तो यह आपको समझ में आ गया होगा कि कई बार श्रिंक करके हमें एक ही पेज में पूरा डाटा चाहिए तो उस समय आप यूज़ कर सकते हैं। और मैनुअली करना है तो स्केलिंग आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये कितना परसेंट आपको प्रिंट आउट चाहिए, हंड्रेड परसेंट या सिक्सटी एट परसेंट आप इसमें चूज़ कर सकते हैं। अगर आपको जैसे आप प्रिंट पर क्लिक करते हैं तो देखिए जब आप प्रिंट आउट लेंगे तो इसमें ग्रिड लाइन्स आपके प्रिंट नहीं होंगी। ये जो होती है ना लाइनिंग, इसको आप चाहते हैं प्रिंट आउट करना, ये देखो जैसे यहाँ दिखाना है, ये दिख रही है ग्रिड लाइन्स आपको डब्बे डब्बे, हटा दिया तो हट गया ये। वापस से क्लिक किया, नहीं ये प्रिंट आउट नहीं होंगी। अगर प्रिंट भी चाहिए तो इस पर क्लिक कर दो प्रिंट पे, तो जब फाइल पे आप जाएंगे वापस से प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये ऐसा आ गया। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रिंट आउट चाहिए तो आप चूज करिए प्रिंट, हटा दीजिए वापस से। ऐसे ही आते हैं इसमें हेडिंग्स। हेडिंग्स मतलब ए बी सी डी, ये जो आ रही है हेडिंग्स है, तो इसको नहीं दिखाना। वन टू थ्री फोर भी हट गया, ए बी सी डी भी हट गया, तो इस पर क्लिक करना, वापस से क्लिक करा। ऐसे ही जब आप इसमें फाइल में जाते हैं, प्रिंट पे जाते हैं, तो देखिए ए बी सी डी का प्रिंट आउट नहीं होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसका प्रिंट भी हो तो प्रिंट पे क्लिक कर दीजिए, फाइल में जाइए, प्रिंट में जाइए, ये देखिए ए बी सी डी भी प्रिंट आउट होके आएगा। हटाओ इसको, इस इमेज को हमने पकड़ के यहाँ रख दिया, ब्रिंग फॉरवर्ड पहले से ही है, इसको बैक भेजते हैं, पीछे चला गया, लाना फ्रंट में तो उसको बोल देंगे ब्रिंग फॉरवर्ड। तो ये इस प्रकार से आप इसको आगे पीछे कर सकते हैं। सिलेक्शन पैनल अगर मैं जाना है तो इसमें जाके आप चूज कर सकते हैं कि क्या सेलेक्ट करना है आपको। देन नेक्स्ट आता है अलाइन। अलाइन इसको करना है इन दोनों ऑब्जेक्ट को, तो करना कैसे पड़ेगा, इसको क्लिक, इसको सेलेक्ट कर लिया, देन कंट्रोल पकड़ के इसको भी सेलेक्ट कर दिया, दोनों सेलेक्ट हो गए। अब देखिए सब हाईलाइट हो गया। अलाइन वलाइन जैसे करना वैसे आप इसमें अलाइनमेंट चूज कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी हो वैसे चूज करिए इसमें। ऐसी जैसे ही अभी दो अलग अलग इमेज वो ऑब्जेक्ट है, इनको ग्रुप करना है तो ग्रुप पे क्लिक कर दिया, ये एक ऑब्जेक्ट बन गया। जब भी मूव करोगे तो एक साथ ही मूव होंगे ये। तो जब भी इसको आप मूव करोगे तो एक साथ ही ये मूव होगा। जैसे यहाँ बाहर क्लिक कर दो, फिर इसके अंदर में हमने यहाँ क्लिक करा, तो जब भी इसको मूव करोगे एक साथ ही मूव होगा, क्योंकि ये ग्रुप होके एक ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट बन गया है। इसको वापस से क्लिक करेंगे और अनग्रुप कर देंगे, ये अनग्रुप हो गया, अलग अलग हो गया। अब इसको हटाओ, अलग अलग हो गया। तो इस प्रकार से आप ग्रुप अनग्रुप यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी सर्कल है, अब इसको रोटेट करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा, इसलिए करके इसको क्या करते हैं, पहले शेप को चेंज करते हैं। शेप चेंज करने के लिए किस में जाएंगे आप, इसमें शेप फॉर्मेट में जाइएगा, यहाँ पर आइए एडिट शेप में और इसको कर दीजिए, कौन सा शेप चूज करें, ये ले लेते हैं। तो देखिए अब इसको रोटेट करके दिखाएंगे। Page Layout में गए, यहाँ पर गए और देखिए रोटेट, ये देखिए जैसे आप चाहेंगे वैसे इसका रोटेशन शुरू हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से आप रोटेट कर सकते हैं। ये हमारा खत्म होता है यहाँ पर Page Layout. इसको अब वापस से चलते हैं शीट इस पे।
अब आते हैं नेक्स्ट हमारा फॉर्मूला। फॉर्मूला जो मेन excel जाना जाता है, फॉर्मूला इसके लिए जाना जाता है। जैसे हमें सम करना है, टोटल करना है, एवरेज निकालना है, कोई भी फंक्शन यूज़ करना है, फ्रैक्शनल फंक्शन यूज़ करना है, तो उस समय हम यूज़ करेंगे फॉर्मूलाज। इंसर्ट, हमने फंक्शन पे क्लिक करा तो देखिए ये सारे फंक्शन इसके अवेलेबल हैं। जैसे हमें जो भी चाहिए काउंट करना है तो हमें काउंट करना है, इसको ओके बोला और काउंट हमने बोल दिया यहाँ से लेके यहाँ तक और बोल दिया ओके। तो इसने बता दिया इसमें जो टोटल एंट्री है वो है बारह। सेलेक्ट करो और चेक कर लो इसको, यहाँ पर देखो ये दिखा रहा है बारह, तो इसका मतलब काउंटिंग सही है। करो इसको डिलीट, वापस से गए फॉर्मूला में इंसर्ट फंक्शन कर दिया। जैसे कुछ भी करना है आपको, जो भी करना है, ये आता है रिसेंटली यूज्ड फंक्शन। अगर आपको सारे फंक्शन देखने हैं तो ऑल में जाइए। जैसे हमें यूज़ करना है साइन फंक्शन, तो साइन पे हमने एक सेकेंड साइन, साइन पे क्लिक करा, ओके, इसका हमने साइन निकाल लिया, ओके, तो ये साइन वैल्यू आ गई। तो जो भी आपको फंक्शन चाहिए, जैसे आपका रिक्वायरमेंट हो, यहाँ पर आप क्लिक करिए और ऑल में जाके जो आपको फंक्शन इस्तेमाल करना है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपको आप चाहते हैं डेडिकेटली मैं इस पे वीडियो बनाऊं कि पर्टिकुलर फंक्शंस पे, कोई सेलेक्टिव फंक्शंस पे, क्योंकि फंक्शंस बहुत सारे हैं, इस पर अगर हम वीडियो बनाने लग जाएंगे तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जैसे दस बारह पंद्रह कुछ फंक्शंस आप चाहते हैं जिसके ऊपर मैं डेडिकेटली वीडियो बनाऊं, तो आप उस फंक्शन का कमेंट बॉक्स, कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए कि कौन-कौन से फंक्शंस पे आप मुझे चाहते हैं कि मैं आपको एक्सप्लोर करके बताऊं। Auto sum, इस पर हमने क्लिक करा, सम ऑटोमेटिकली देखिए सिलेक्टेड हो गया, एंटर मारने का बस आ गया आपको टोटल। तो ये Auto sum है। तो ये सारे फंक्शंस इसमें दे रखे हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। रिसेंटली यूज जो हमने यूज़ करा अभी रिसेंटली वो दिखा देगा इसमें, जैसे हमने साइन वाइन यूज़ करा था लास्ट वो दिखा देगा। तो इसको यहीं पर ख़त्म करते हैं।
सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। MS Excel tutorial part 3 में हम कवर करेंगे डेटा मेनू, रिव्यू और व्यू मेनू। फ्रेंड्स, यदि आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you so much for watching this video. Take care and enjoy your life.